हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल defence tutor में। तो आज की इस वीडियो लेक्चर सीरीज में हम स्ट्रेट लाइन के लेक्चर नंबर वन को स्टार्ट करने वाले हैं। यह मैथमेटिक्स के कंप्लीट फुल कोर्स को यहाँ पे आपको डिलीवर किया जा रहा है। इससे पहले आपके कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के बेसिक पे हमने, यानी टू का जो आपका बेसिक होता है, पॉइंट के बारे में डिस्कशन करते हैं, आपके सेक्शन के बारे में डिस्कशन करते हैं, इन सभी से रिलेटेड हमने चार लेक्चर आपको बेसिक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पर आपको प्रोवाइड करवाया है, जो कि आप इससे पहले जितने भी वीडियोस दिए गए हैं उससे जाकर आप देख सकते हैं। हम आपके लिए प्लेलिस्ट बना देंगे जिसमें सारे वीडियोज़ लेक्चर आपको एक साथ प्रोवाइड करवाए जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर वन को, और आज की इस वीडियो से हम स्ट्रेट लाइन को स्टार्ट करेंगे और स्ट्रेट लाइन आपके पांच लेक्चर में कवर करवाए जाएंगे। यह वीडियो जो होंगे आपके airforce, navy, nda, coast guard, इन सभी एग्जामिनेशन के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। यह आपके एयरफोर्स एक्स ग्रुप में, यानी अभी जो आपके अग्निवीर के जो टेक्निकल ग्रुप है उसमें पूछे जाएंगे, फिर साथ ही साथ नेवी डबल एस आर में पूछे जाएंगे, एनडीए में आपको पूछे जाएंगे और coast Guard आपकी जीडी में पूछे जाएंगे। तो आप सभी स्टूडेंट जो भी airforce, navy, nda, coast guard के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और जो भी एक्स ग्रुप के लिए, एसएसआर के लिए और एनडीए के लिए और आपके जीडी, coast Guard जीडी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनके लिए मैथमेटिक्स बेहद ही इंपॉर्टेंट है। वीडियोस को बिल्कुल शॉर्ट में बनाया जाएगा और बिल्कुल सटीक जानकारी दी, दी जाएगी और वही सब कंसेप्ट आपको इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताए जाएंगे, फालतू की चीज़ें को नहीं बताई जाएगी और वही कंसेप्ट आपको बताए जाएंगे जो आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस हमेशा उसी कंसेप्ट से पूछे जाते हैं। बिल्कुल कंप्लीट कोर्स होगा और सारे चीज़ों को अच्छे तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको बताया जाएगा। ठीक है, इसके पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगे, लिंक दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल के, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको वहीं पे सारे पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं और यहाँ पे सबसे पहले अपने इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल कम समय में हमारा यही कोशिश रहेगा कि छोटा छोटा वीडियोस बनाकर आपको सारे अच्छे अच्छे कंसेप्ट को सिखाया जाए। यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे स्ट्रेट लाइन, यह चैप्टर है हमारा, और यहाँ पे हम बेसिक स्टार्ट करेंगे स्ट्रेट लाइन का, स्लोप ऑफ स्ट्रेट लाइन। किसी भी स्ट्रेट लाइन के स्लोप के बारे में हम सबसे पहले समझेंगे। जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास दो पॉइंट दिए गए हैं, A X one Y one और B X two Y two, हमारे पास क्या है, दो पॉइंट है। और साथ ही साथ आपको कहा जाएगा कि थीटा जो होता है वो एंगल बनाता है किसके साथ, positive direction of X axis के साथ। अगर थीटा जो है हमारा positive direction of X axis के साथ जो एंगल बनाता है और उससे फॉर्म जो हमारा tan theta होता है वही हमारा स्लोप होता है। तो यहाँ पे जो कथा लिखा हुआ है ये आपको पढ़ने के लिए लिखा गया है और इसको हमने समझा दिया है और अच्छे तरीके से इसको हम नेक्स्ट पेज में आपको अच्छे से डिलीवर करके अच्छे से बताएंगे। जैसे कि मान लेते हैं कि ये हमारा क्या है, आपका एक्स एक्सिस है, ये क्या है हमारा एक्स एक्सिस है। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास दो पॉइंट पता है, पॉइंट नंबर ए पता है और पॉइंट नंबर बी पता है। इस पॉइंट ए और बी से बनने वाला लाइन यही होगा हमारा। मान लेते हैं इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, A X one comma Y one. इस पॉइंट बी का कोऑर्डिनेट होगा X two comma Y two. Question के अकॉर्डिंग, यानी हमारा कंसेप्ट के अकॉर्डिंग, जो हमारा एक्स एक्सिस है यानी हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, यानी एक्स एक्सिस से थीटा डिग्री, एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थीटा डिग्री, ठीक है, हम जाएंगे एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम थीटा डिग्री जाएंगे, तो ये हमारा क्या हो गया, एक्स एक्सिस हो गया। इससे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमारा थीटा डिग्री हमने यहाँ पे चले गए। तो इस थीटा का अगर हम टेन थीटा निकालते हैं, इस थीटा का अगर हम टेन थीटा निकालते हैं और यह जो टेन थीटा का वैल्यू जो निकलेगा वही हमारा क्या होगा, एम होगा, यानी वही हमारा क्या होगा, स्लोप होगा। और स्लोप को जनरली हम एम से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास यदि दो पॉइंट दिए गए हैं, उस दोनों पॉइंट का हमारे पास क्या हो, एक्स एक्सिस है, यानी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थीटा डिग्री गए हैं और उस थीटा का हम टेन थीटा निकालें, वही टेन थीटा जो होगा हमें स्लोप देगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा स्लोप का कंसेप्ट, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे कुछ और पॉइंट दिए गए हैं। Equation of line parallel to X axis is y equal to k. Equation of line parallel to X axis कहा जा रहा है कि कोई भी लाइन, कोई भी लाइन का इक्वेशन जो एक्स एक्सिस के पैरेलल होता है वो क्या होता है आपका, वाई इक्वल टू के होता है। चलिए, और साथ ही साथ equation of line parallel to Y axis वो क्या होता है, एक्स इक्वल टू एच होता है। तो इन दोनों पॉइंट को अच्छे से समझते हैं। देखिए रटने की जरूरत कुछ भी नहीं है, रटने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, सारे चीज़ों को बारीकी से समझाया जाएगा, बिल्कुल अच्छे से कंसेप्ट आपको डिलीवर किया जाएगा ताकि रटने की कोई ज़रूरत ना पड़े। स्लोप में थोड़ा सा हम बस और जानेंगे और बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे ताकि ज़्यादा लंबा वीडियोज़ ना खींचे, ठीक है। नहीं तो ज़्यादा समझाने लगेंगे, कुछ और एक्स्ट्रा आपको एक्स्ट्रा कंसेप्ट देने लगेंगे इसमें तो लंबा चला जाता है वीडियो। सो जितना कंसेप्ट हमें, जितना क्वेश्चन हमें, सॉरी जितना पॉइंट हमें दिया गया है उसी पॉइंट को अच्छे से एलिबरेट करके बताएंगे। थोड़ा सा और बस थोड़ा सा और समझ लेते हैं कि यदि आपको बता दें कि ये जो tan theta equal to m equal to slope दिया गया है, आपसे अगर टेन थीटा का वैल्यू पूछे, जैसे यहाँ पे अगर आपको टेन थीटा निकालना हो तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, आप इसको सिंपली इनके वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस यानी y two minus y one upon x two minus x one, ठीक है। ये भी जो होता है ये भी हमें क्या देता है, आपका स्लोप ही प्रोवाइड करवाता है, ये भी हमें क्या देता है, स्लोप ही देता है। तो आपको याद रखना है ये दोनों कंडीशन जो होते हैं आपके हमें स्लोप देते हैं। यदि हम थीटा पता हो तो यहाँ से टेन थीटा निकाल ले तभी स्लोप मिल जाएगा हमें, यदि हमें पॉइंट का कोऑर्डिनेट पता हो तो हम इस प्रकार से निकाल लेंगे तो हमें तब भी स्लोप मिल जाएगा। अब हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा यहाँ पे पॉइंट नंबर वन है। पॉइंट नंबर वन के बारे में बात करते हैं। पॉइंट नंबर वन में लिखा जा रहा है कि यदि कोई लाइन जो हो वो क्या हो आपके एक्स एक्सिस के पैरेलल हो, equation of line parallel to X axis is y equal to k, यानी एक्स एक्सिस के पैरेलल जो भी लाइन होंगे उनका इक्वेशन क्या होगा, वाई इक्वल टू क्या होगा आपका, देखिए वाई इक्वल टू क्या होगा, के होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक्स एक्सिस बनाएंगे और वाई एक्सिस को बनाएंगे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक्सिस हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा एक्स एक्सिस हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा वाई एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से हम यहाँ पे अपने पॉइंट नंबर टू को लिखेंगे, ठीक है, पॉइंट नंबर टू को लिखेंगे, यहाँ भी अपने एक्सिस को बनाएंगे और दोनों पॉइंट को एक ही साथ हम कवर कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे हमारा हो जाएगा वाई एक्सिस, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा एक्स एक्सिस। चलिए पहले पॉइंट में लिखा गया है कि कोई भी ऐसा लाइन, कोई भी ऐसा लाइन का इक्वेशन बताना है जो क्या हमारा एक्स एक्सिस के पैरेलल है। तो एक्स एक्सिस हमारा यह हो गया और इसके पैरेलल क्या होगा हमारा, यही होगा, इसके पैरेलल क्या होगा हमारा, यही लाइन होगा, ठीक है। जैसे कि ये हमारा एक्स एक्सिस है तो इसके पैरेलल क्या होगा, ये हमारा एक्स एक्सिस है तो जैसे कि ये हमारा एक्स एक्सिस है तो इसके पैरेलल क्या होगा हमारा, यही होगा पैरेलल, ठीक है। तो इस पैरेलल लाइन का आपसे इक्वेशन पूछा जा रहा है। जैसे मान लेते हैं ये लाइन हो गया, ये लाइन हो गया, ये लाइन हो गया, सभी क्या है पैरेलल है, सभी क्या है पैरेलल है, सभी हमारे एक्स एक्सिस कहीं पैरेलल है, ठीक है। और मान लेते हैं कि ये जो पॉइंट है हमारा, ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट हमारा यहाँ पे वन दिया गया है, ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट हमारा यहाँ पे टू दिया गया हो, ये पॉइंट कोऑर्डिनेट हमारा थ्री दिया गया हो, इस प्रकार सारे पॉइंट यहाँ पे दिए गए हैं। इसी तरह से मानते हैं ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है हमारा एक के दिया गया हो, ठीक है। तो हमारा जो लाइन होगा, इस लाइन का जितने सारे लाइन बनेंगे इस लाइन के इक्वेशन क्या होंगे, तो इस लाइन का इक्वेशन होगा equation of line parallel to X axis is क्या होगा, वो बराबर होगा हमारा, किसके बराबर होगा, वो हमारा बराबर होगा y इक्वल टू क्या होगा, y इक्वल टू, देखिए सारे जो पॉइंट हैंगे ये y के बारे में ही कुछ बताएंगे, यानी y इक्वल टू समथिंग बताएंगे, तो y इक्वल टू क्या होगा हमारा k होगा। और एक और चीज़ यहाँ पे कर सकते हैं, y इक्वल टू आप प्लस माइनस के भी कर सकते हैं। क्यों प्लस माइनस के कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कुछ ऐसा लाइन हो जो क्या हमारा नीचे हो, जो कि क्या हमारा नीचे हो, तो नीचे जो होगा हमारा वो क्या होगा, ये आपका माइनस वन के बारे में बताएगा, ये हमारा माइनस वन के बारे में बताएगा। उस प्रकार से जो हमारा एक के जो है वो कोई भी एक नंबर है, के क्या है हमारा कोई भी एक नंबर है, तो हमारा एक्स एक्सिस के पैरेलल जो लाइन होंगे वो कोई भी हो सकते हैं, y equal to two, y equal to minus two, y equal to minus three, सभी लाइन क्या हमारे एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो इसका इक्वेशन यही हो जाएगा। उसी प्रकार से आपका अगर वाई एक्सिस के पैरेलल पूछे तो वाई एक्सिस के पैरेलल ये हो गया, वाई एक्सिस के पैरेलल ये भी लाइन हो गया, ये भी लाइन हो गया, ये भी लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल ही है, ये भी लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल है। तो यहाँ से जो हमारा इक्वेशन होगा, यहाँ से जो हमारा इक्वेशन निकलेगा, equation of line parallel to y axis, वो क्या होगा आपका, वो होगा x equal to plus minus आपका समथिंग, जैसे मान लेते हैं h, ठीक है। तो ये दो आपको क्या रखना है, ये दो कंसेप्ट आपको अच्छे से याद रखना है, अच्छे से क्या रखना है आपको याद रखना है, ठीक है। और इसी कंसेप्ट को हमने यहाँ पे लिख दिया है ताकि अगर मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए अगर आपको हमारे राइटिंग में थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हो तो यहाँ पे रिटर्न लिखा गया है, देख सकते हैं यहाँ पे टाइप वर्जन में यहाँ पे लिखा गया है, तो आपको यहाँ से पढ़ने में परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं हम अपने लाइन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट कंसेप्ट हमारा क्या है, थ्री और फोर, ये यहाँ पे ये दो कंसेप्ट बताएंगे और देन फिर इस लेक्चर को खत्म करेंगे ताकि क्या हो हमारा वीडियो लंबा ना हो। नंबर थ्री में लिखा जा रहा है कि equation of line with slope m making an angle inter making an sorry making an intercept c on the y axis is y equal to m x plus c, ठीक है। चलिए इसको समझते हैं, इस कंसेप्ट को। बिल्कुल छोटा कंसेप्ट, बिल्कुल लिटिल कंसेप्ट है और बहुत ही ईजी कंसेप्ट है। जैसे कि हमारे पास क्या हो, हमारे पास एक एक्स एक्सिस हो, हमारे पास क्या हो, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हो। ये हमारा हो गया एक्स एक्सिस, ये क्या हो गया हमारा वाई एक्सिस, ठीक है। और साथ ही साथ हमें क्या पता हो, हमारे पास एक क्या पता हो, question number sorry point number three में हमारे पास क्या हो, स्लोप पता हो लाइन का और क्या हो, इंटरसेप्ट पता हो, ठीक है। तो उसका इक्वेशन कैसे लिखेंगे, तो जैसे मान लेते हैं हमारे पास क्या है, एक लाइन है, एक लाइन है इस प्रकार से, ठीक है, हमारे पास एक लाइन है इस प्रकार से, इस लाइन का हमें क्या पता है, स्लोप पता है, इस लाइन का हमें स्लोप पता है tan theta equal to m पता है, और साथ ही साथ इस लाइन का हमें इंटरसेप्ट पता है, इंटरसेप्ट क्या पता है, सी पता है। देखिए इंटरसेप्ट वह डिस्टेंस होता है जो कि हमारा वाई डायरेक्शन की ओर, यानी वाई एक्सिस पे जो हमारा लाइन जो होता है जितना दूरी बनाता है वही हमारा इंटरसेप्ट होता है। जैसे कि ये लाइन जो है ये वाई डायरेक्शन पर यानी वाई एक्सिस पर सी दूरी बना रहा है, तो इसका इंटरसेप्ट क्या हो गया, सी हो गया, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो इक्वेशन होगा, इक्वेशन ऑफ लाइन, जैसे मान लेते हैं ये ए पॉइंट है और ये क्या है, बी पॉइंट है, तो equation of line A B जो होगा वो क्या होगा, तो वो होगा y equal to m x plus c. M क्या है यहाँ पे, स्लोप है, और सी क्या है हमारा इंटरसेप्ट है। तो ये क्या होता है, हमारा इक्वेशन ऑफ लाइन होता है। कब होता है, जब हमारे पास स्लोप दिया गया हो, यानी एम एक स्लोप दिया गया हो और सी क्या हो, इंटरसेप्ट दिया गया हो। तो याद रखिएगा कि जब भी आपके पास स्लोप पता हो और इंटरसेप्ट पता हो तो आप y equal to m x plus c करके लाइन को इक्वेशन बना सकते हैं, लाइन के इक्वेशन को बना सकते हैं, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल थोड़ा सा यहाँ पे समझ लीजिएगा। जैसे एग्जांपल मानते हैं आपके पास m equal to five दिया गया हो और स्लोप c का वैल्यू कितना दिया गया हो आपके पास नाइन दिया गया हो, तो इक्वेशन पूछा जाए तो आपसे यहाँ पे इक्वेशन ऑफ लाइन पूछा जाए, इक्वेशन ऑफ लाइन, तो वो क्या हो जाएगा, y equal to five x plus nine, क्या हो जाएगा, y equal to five x plus nine हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करेंगे, इनको हम बनाएंगे, समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर फोर्थ की ओर। पॉइंट नंबर फोर्थ को समझते हैं, पॉइंट नंबर फोर्थ को समझते हैं, सॉरी, चलिए पॉइंट नंबर फोर्थ को समझते हैं। पॉइंट नंबर फोर्थ में क्या लिखा जा रहा है एक बार उसे पढ़ लेते हैं। Equation of line with slope m passing through x one y one is इतना, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है। आपके पास एक लाइन दिया गया है जिनका स्लोप आपको पता है और साथ ही साथ यह पता है कि वो जो लाइन है वो समथिंग एक पॉइंट से गुजर रहा है। जैसे यहाँ पे एक्स एक्सिस हो गया, ये हमारा क्या हो गया, वाई एक्सिस हो गया, ठीक है। और आपके पास क्या हो, एक लाइन पता हो, आपके पास क्या हो, एक लाइन पता हो, जैसे कि हमारे पास ये एक लाइन है, ठीक है। इस लाइन के बारे में क्या दिया गया हो, ये जो लाइन है हमारा वो थीटा डिग्री का एंगल बना रहा है, यानी कह सकते हैं यहाँ पे इसका हमें टेन थीटा पता है, स्लोप पता है, और साथ ही साथ हमें यहाँ पे क्या पता है, एक सेकेंड देख लेते हैं, स्लोप पता है कि नहीं। चलिए एम स्लोप पता है हमें, और क्या दिया जा रहा है कि वो x one y one point से पास कर रहा है, ठीक है। तो जैसे मान लेते हैं ये जो लाइन है हमारा, ये जो लाइन है वो कहाँ से पास कर रहा है, एक्स वन कॉमा वाई पे। मान लेते हैं ये पॉइंट पी है और ये पॉइंट पी का value x one comma y one है और ये लाइन जो है उसी पॉइंट पी से पास हो रहा है, ठीक है। तो इस इक्वेशन, इस लाइन का इक्वेशन कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे लिखते हैं इक्वेशन ऑफ लाइन, जैसे मान लेते हैं ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, तो equation of line A B वो क्या हो जाएगा बताइए। तो देखिएगा जब भी याद रखिएगा आपके पास स्लोप पता हो और इंटरसेप्ट पता हो तो इक्वेशन ऑफ लाइन होता है y equal to m x plus c. लेकिन साथ ही साथ जब भी आपके पास क्या पता हो, स्लोप पता हो और आपके पास एक पॉइंट पता हो, तो उस समय इक्वेशन ऑफ लाइन क्या लिखते हैं, उस समय इक्वेशन ऑफ लाइन लिखते हैं वाई माइनस, वाई में से क्या घटाते हैं, वाई कोऑर्डिनेट, जिस पॉइंट हमें पता है जो पॉइंट हमें उस पॉइंट के वाई कोऑर्डिनेट को घटाते हैं, तो y minus y one equal to m, m क्या है, स्लोप हमें पता है, एम इंटू X minus x one, m into x minus x one. तो ये क्या हो जाता है हमारा इक्वेशन ऑफ लाइन हो जाता है, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं यहाँ पे हम घेर देते हैं आपके लिए, ठीक है। चलिए, तो ये क्या होता है हमारा y minus y one equal to m into x minus x one, ठीक है। यही हमें पता है, यही हमें यहाँ पे आपका दिया गया है, ठीक है। इसको थोड़ा सा एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, छोटा एग्जाम्पल से एक। तो मान लेते हैं कि एग्जाम्पल में हमारा क्वेश्चन होगा कि हमारे पास एम इक्वल टू क्या पता हो, फाइव पता हो और एक पॉइंट पता हो, एंड एक पॉइंट पी है जिसका कोऑर्डिनेट थ्री कॉमा फाइव है, इससे क्या है हमारा लाइन पास हो रहा है, तो आपका इक्वेशन ऑफ लाइन आपसे पूछेगा। देखिए इसको बिल्कुल स्टेटमेंट वाइज पूछेगा, आपको बिल्कुल स्टेटमेंट दिया गया होगा कि for a line having slope equal to इतना and and the line passes through the point P three comma five then find the equation of line, इस प्रकार से आपका वहाँ पे क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो इसका इक्वेशन ऑफ लाइन कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम वाई में से क्या करेंगे, इसका हम सॉल्यूशन बनाएंगे, वाई माइनस वाई वन करेंगे, यानी वाई माइनस वाई वन का वैल्यू कितना है पाँच है, इक्वल टू स्लोप, स्लोप क्या है five into x minus x one, x one का वैल्यू कितना है आपका, एक्स वन का वैल्यू क्या है आपका थ्री है। तो ये क्या हो जाएगा रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ लाइन हो जाएगा। आप इसको फर्दर आगे तोड़ लीजिएगा, आपको यहाँ पे इसको पाँच से मल्टीप्लाई करके तोड़ लीजिएगा और इक्वेशन ऑफ लाइन यहाँ से फाइंड कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते हैं इन क्वेश्चंस को हम बनाते हैं। तो चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और किसी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमसे पूछ सकते हैं। यहाँ पे आपको चार पॉइंट कवर किया गया है, चारों पॉइंट को अच्छे से एलोबरेट करके अच्छे तरीके से आपको बताया गया है ताकि आपको रटने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। और ये कंसेप्ट आपके लिए बेहद ही कह सकते हैं लाभदायक साबित होगा, आप अगर अच्छे से सारे वीडियोस को कंप्लीटली वॉच करते हैं तब, ठीक है। तो रखते हैं इस वीडियो को, thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।